नमस्कार, स्वागत है आपका UP Tak में। मैं हूं कुमार अभिषेक। आज बात उस जमीन की जिसे लेकर अयोध्या से लेकर दिल्ली तक कोहराम मचा हुआ है। जी हां, राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट ने जिस जमीन की रजिस्ट्री कराई है, आखिर उस जमीन की ज़रूरत क्या थी, कहाँ है ये वो ज़मीन और क्यों उस ज़मीन को इतने महंगे में खरीदा गया। तो आप जान लीजिए कि जो ram mandir परिसर है उससे ये तकरीबन साढ़े तीन किलोमीटर दूर है। ये भी जान लीजिए कि एक तरफ ram mandir परिसर है जिसमें तकरीबन, अ, सत्तर एकड़ ज़मीन है, जबकि रोड के दूसरी तरफ रेलवे स्टेशन के नज़दीक ये दूसरी ज़मीन है जो कि एक लाख बीस हज़ार स्क्वायर फुट है। ये ज़मीन पहले से विवादों में रही है, इसके भी प्रमाण मिल रहे हैं। लेकिन आखिर राम ज-, राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट इस ज़मीन को चाहता क्यों था? और अगर ये मान भी लें कि उन्होंने महंगी ज़मीन खरीदी है, मुँह मांगे दाम पर खरीदी है, तो आखिर इस ज़मीन को खरीदने की ज़रूरत क्यों पड़ी? तो इस बात को समझ लीजिए कि ये जो राम जन्मभूमि का परिसर बन रहा है, इस परिसर के आसपास कई ऐसे पुराने मंदिर हैं और इन मंदिरों को नए परिसर के लिए वहां से शिफ्ट किया जाना है। और राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट ने अयोध्या का जो ये शहरी इलाका है, इस इलाके के कई जगहों पर उन्होंने ज़मीनी, ज़मीनें खरीदी हैं। और ये जो ज़मीन खरीदी गई, दरअसल पांच ऐसे मंदिर जिन्हें राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट शिफ्ट करना चाहता है, उनके लिए ये ज़मीन खरीदी गई है। सूत्रों की माने और प्रशासन की माने तो इस ज़मीन को रजिस्ट्री कराने के पहले बाकायदा उन मंदिरों के लोगों को भी ये ज़मीन दिखाई गई और जब ज़मीन दिखा दी गई और जिन मंदिरों को शिफ्ट होना है उन मंदिर, मंदिरों के जो संचालक, जो महंत हैं, उन्हें ये ज़मीन पसंद आई है और उसके बाद इस ज़मीन को ख़रीदा गया है। और मुँहमांगा दाम इसीलिए, जो कि प्रशासन का कहना है कि मुँह, मुँहमांगा दाम इसीलिए क्योंकि जिन मंदिरों को इन ज़मीन पर शिफ्ट किया जाना है, दरअसल वो बिल्कुल शहर में हो, पुराने मंदिर से नज़दीक हो और साथ-साथ सबकी उसमें सहमति हो। ये तर्क प्रशासन के भीतर से निकल कर के आया है कि इस ज़मीन पर 5 मंदिर शिफ्ट किए जाने हैं और यही वजह है कि मुंह मांगे दाम पर यह ज़मीन खरीदी गई है। एक बात और, ट्रस्ट के पास पैसे की कोई कमी नहीं। हाँ, अयोध्या में ज़मीन की कमी ज़रूर है। ढाई हज़ार करोड़ से ज़्यादा का चंदा राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट को आ चुका है और अब अयोध्या में अलग-अलग जगहों पर यह ट्रस्ट मंदिर के हिसाब से कई और सहूलियतें बना रहा है, कई और सुविधाओं का निर्माण कर रहा है और उसके लिए पूरे अयोध्या में अलग-अलग जगहों पर ज़मीन खरीदी जा रही है। सिर्फ मंदिर परिसर नहीं, मंदिर परिसर के अलावा मंदिर परिसर से दूर कई ज़मीनें ट्रस्ट ने इसलिए खरीदी, खरीदी हैं कि जब मंदिर भव्य बनकर तैयार होगा तो उसके लिए और भी दूसरी सुविधाएं और भी दूसरी चीज़ों की ज़रूरत होगी और उसी में एक ज़मीन का बड़ा टुकड़ा ये है जहां कहा यह जा रहा है कि कई मंदिर शिफ्ट किए जाने हैं। हालांकि इस डील में कहीं ना कहीं खामी ज़रूर है। इस डील को लेकर विपक्ष इसे पूरी तरीके से फ्रॉड, scam बता रहा है। राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट का कहना है कि उन्होंने जो कुछ किया है आरटीजीएस किया है और इसलिए यह पूरी तरीके से एक नंबर का डील है। लेकिन इस रजिस्ट्री के दौरान कुछ बातें ऐसी हुई, मसलन 5 मिनट के अंदर दो करोड़ को साढ़े अट्ठारह करोड़ में तब्दील हो जाना, दोनों विटनेस का इन दोनों, अ, डील में, अ, दो, दोनों अहम लोगों का, जिसमें कि एक ट्रस्टी हैं अनिल शर्मा और, अ, अनिल मिश्रा और साथ-साथ दूसरे मेयर का प्राइवेट ट्रस्ट में भी विटनेस होना, कई ऐसे, ऐसी बातें हैं जो सवाल ज़रूर खड़े कर रहा है। लेकिन इस ज़मीन का क्या होगा ये साफ है कि ये ज़मीन सिर्फ इसलिए ली गई, ली जा रही है ताकि राम जन्मभूमि के पास की कुछ मंदिर के कुछ मंदिर इस ज़मीन पर शिफ्ट की जा सके। कुमार अभिषेक, अयोध्या, UP Tak.